हलो दोस्तों केसे आप सब लोग अम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक होंगे और दोस्तों आज का वीडियो यूट्यूब का सबसे वेटिंग वाला वीडियो है क्योंकि कई लोग बहुत सालों से इस वीडियो को ढूंड रहे होंगे क्या यूटियल गामा प्लस 1 kVA 12 वो और दोस्तों मैंने काफी टाइम से माइक्रो टेक के इंवर्टर पर यूज किया मेन प्रोब्लम क्या रहती है वह भी मैं आपको समझा जेता हूं देकि दोस्तों अगर आपके पाद 1500hp बैटरी है तो वहां पर बहुत सारे इंवर्टर नहीं चला पाएंगे उससे 0.5hp व लोड जा रहा था बड़ उसके तुरंत 32% या 35% या 24-25% तक लोड आ गया था तो दोस्तों अगर यूटियल गामा प्लस से आपको यदि 0.5hp का वाटर पंप चलाना है तो आपको 200hk बैटरी यूज करनी होगी अगर 200hk बैटरी होगी तो इनवर्टर इजिली चला लेगा और दोस्तों 0.5hp का वाटर पंप है वो भी डिपेंड करता है कौन सी कमपनी का है क्योंकि कुछ वाटर पंप बहुत हैवी करंट लेत दोस्त उसका जो स्टार्टिंग में जर्क लोड था वो थ्री एंप्यर से उपर था बट फिर भी हमारे इंवर्टर ने उसको चला दिया और हमारे बहुत जादा मतलब इसा नहीं कि बहुत गेराई से हम पानी खीच रहे थे हमारे जो नल है उसमें हमने चलाया है जो पाइ एल गामा प्लस 0.5 HP वाटर पंप को चला पाता है पर दोस्तों इसका मतलब यह नहीं कि सारे वाटर पंप को चला पाए कुछ वह वाटर पंप ऐसी होंगे जो बहुत हैवी करंट लेते होंगे हमने हैविल्स का वाटर पंप चलाया 0.5 HP का तो इस पर चल रहा था और सोलर स दिखाते हैं आपको हाँ जिसके आप देख पा रहेंगे जो 0.5 HP का वाटर पंप है मारे पास यह गामा प्लस इस मोटर को चला परा है यह maximum current है जो मोटर ले सकती है 3.2 Ampere और जो हमारा inverter है वो 2.9 Ampere तक का लोड चला सकता है तो यहाँ पर दोस्तो सारे parameter में आपको दिखा दिए हैविल्स का water pump ही है देखे यहाँ पर तो दोस्तो इस water pump को हम चला के देखने वाले हैं तो water pump बहुत ही easily हमने run करके देखा है दोस्तो इसको पानी के साथ भी run करके देखा है और बिना पानी के साथ भी run करके देखा है बहुत ही easily यह run कर रहा था काफी अच्छे से काम कर रहा था तो इसको अब हम run करने वाले हैं अभी दोस्तों inverter पर ही यह pump connect है तो इसको हम run कर लेते हैं एक बार फिर चलते हैं inverter की screen पर जहांप हम देखें कितना percent load चल रहा है और दोस्तों यहां पर इस water pump को अब हम connection कर देते हैं inverter से इसके बाद देखते हैं कि यह जो हमारा inverter है इस 0.5 hp के water pump को चला पाता या नहीं चला पाता है तो आपको दिखाते हैं दोस्तों और हैविल्स कंपनी का water pump है जैसा कि आप देख पर होंगे तो दोस्तों यहां पर मैं on कर देता हूं इसको एक बार मैंने switch पर लगा दिया है अब मैं इसको on करने वाला हूं देखिए बहु लोड चल रहा है जैसा कि आप देख पर होंगे दोस्तों यहां पर एक बार मैं इसको सेट कर लेता हूं परसंटेज लोड़ पर 26 परसंट लोड अगर स्टार्टिंग में केवल 98 परसंट तक जाएगा उसके बाद 25 या 26 पर जाएगा लास्ट 30 परसंट पर जाएगा मोटर अभी खाली चल रही है जब हमने पानी के साथ भी चलाया तो 25 से 30 परसंट तक से ज्यादा नहीं जारा था अब यहां पर अब दोस्तों वापिस से हम मोटर को चलाने वाले हैं देखिए जैसे मोटर हम स्टार्ट करेंगे 75 तक जाएगा देखिए 73 तक गया उसके बाद कुछ सेकंड चलने के बाद वापिस 25 परसंट पर जाएगा और दोस्तों यदि हमने जो हमारी पाइप लाइन है उसमें भी हम